Hello dosto, aap log kaise hain? एक बार फिर से आ गया हूं मैं आप लोगों के सामने लेकर के factorisation का लेक्चर नंबर 5। और धीरे धीरे हम लोग टाइप वाइज factorisation को एनालाइज कर रहे हैं, टाइप वाइज factorisation को हम लोग पढ़ रहे हैं और उम्मीद है आप सब लोगों को factorisation समझ में आ भी रहा होगा। अगर आप लोगों को कोई दिक्कत है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उस पर मैसेज भेज सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर का लिंक या उस कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। मैं यहाँ पर भी आप लोग को लिख के बता दूंगा, ठीक है। और उम्मीद है सारी चीज़ें आपको क्लियर रही होंगी, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। तो आज हम लोग एक और टाइप पर डिस्कस करेंगे और वो होगा factorisation by using conditional identity. By using conditional identity यानी किस किस आइडेंटिटी का इस्तेमाल करेंगे? कंडीशनल आइडेंटिटी। मैंने आप लोगों को बताई थी कंडीशनल आइडेंटिटी क्या होती है, ठीक है। उस पर हम लोग factorisation डिस्कस करेंगे, ठीक है। और सब कुछ अच्छा चल रहा होगा आप लोगों के साथ, कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, सारी बातें समझ में आ रही होंगी। Let me check everything is clear and mic is connected. Yes, everything is okay. तो अभी हम लोग पढ़ेंगे क्या टाइप, कौन सा टाइप रहा होगा ये टाइप 7, कोई भी टाइप रहा हो पता नहीं हमें। टाइप 7 चेक कर लीजिएगा, सेवन्थ ही है, अगर नहीं होगा तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा आप लोग। Factorisation, factorisation by using conditional conditional identity, conditional identity का यूज करके हम लोग क्या करेंगे, factorisation पढ़ेंगे, ठीक है। कंडीशनल आइडेंटिटी क्या थी हमने आप लोग को बताया था। जैसे हमने आपको बताया था कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, इसकी वैल्यू इस पर भी हमने जो है factorisation करा दिया है इस आइडेंटिटी पर। वो क्या था, a plus b plus c और फिर ब्रैकेट में a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, ऐसे था।
और हमने आपको बताया था कि कंडीशनल आइडेंटिटी, ठीक है, कंडीशनल आइडेंटिटी के लिए a plus B plus C की वैल्यू क्या हो जाती है, ज़ीरो। और जब ये हो जाती है ज़ीरो तो ये पूरा हो जाता है ज़ीरो और हमारे पास आता है a cube plus b cube plus c cube is equals to three a b c, ठीक। ठीक है, यही थी कंडीशनल आइडेंटिटी। एक बार फिर से मैंने आपको बता दिया कंडीशनल आइडेंटिटी क्या है, वो ये है। और इसी आइडेंटिटी का यूज़ करते हुए हम लोग factorisation अभी करेंगे, ठीक है। किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक बताइए, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है ना, सब कुछ समझ में आ रहा है? चलिए तो हम लोग कंडीशनल आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे और क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले फैक्टराइज, पहला क्वेश्चन है वो क्या है कि फैक्टराइज, किसको फैक्टराइज करना है, x माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus x का होल क्यूब, ठीक है। इसको करना आपको फैक्टराइज, ठीक है। ये आपको दिया गया x माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus, ये टू नहीं है, ये z है, ठीक है, ये z है, ठीक, प्लस z माइनस एक्स का होल क्यूब। इसको आपको करना है फैक्टराइज। जल्दी कीजिए, पहले वीडियो को पॉज कीजिए यूजिंग दिस आइडेंटिटी. दिख रहा होगा एकदम सेम सेम, आपको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, एकदम बिल्कुल एकदम सेम टू सेम दिख रहा होगा, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वीडियो पॉज करके पहले खुद से ट्राई करें, लेट मी चेक कि आपको दिख रहा है। यस, सारी चीज़ें आपको क्लियर दिख रही हैं, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस वायर हमें डिस्टर्ब कर रहा है थोड़ा सा, कोई बात नहीं। अच्छा, ये आपको दिख रहा होगा कि a cube plus b cube plus c cube के जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन एक बात और आपको दिखनी चाहिए कि अगर हमारे पास x माइनस वाई को हमने a मान लिया, y माइनस z को हमने b मान लिया और z माइनस एक्स को हमने c मान लिया, ठीक, और फिर हमने a plus b plus c किया, ठीक है, तो a plus b plus c means हुआ x minus y plus y minus z plus z minus x। तो x से x कैंसिल हो गया, y से y और z से z कैंसिल हो गया, यानी आ गया ज़ीरो।
इसका मीन्स क्या हुआ कि a plus B plus C की वैल्यू क्या है, zero. A plus B plus C की वैल्यू क्या है, ज़ीरो। क्या है वैल्यू, ज़ीरो। इट मीन्स है कि यहाँ पर हम लोग कंडीशनल आइडेंटिटी लगा सकते हैं। A plus B plus C की वैल्यू ज़ीरो, इसलिए हम लोग कंडीशनल आइडेंटिटी लगा सकते हैं। और वो हम लोग ये लगा सकते हैं कि a cube plus B cube plus C cube की वैल्यू क्या होगी, थ्री ए बी सी। इतना हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं direct, three A B C. और थ्री ए बी सी का मतलब क्या हुआ, थ्री ए क्या मतलब क्या था, x minus y, x minus y, B का वाई माइनस जेड, सी का जेड माइनस एक्स। तो यह आपका हो गया है फैक्टराइज और यही है आपका आंसर। factorisation का सीधा सीधा मतलब है कि प्रोडक्ट ऑफ पॉलिनोमियल या प्रोडक्ट ऑफ एक्सप्रेशन के फॉर्म में आ जाए, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है यहाँ पर। ठीक, बात समझ में आई, सब कुछ क्लियर है? ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत है यहाँ पर बताइएगा। उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट देखते हैं, पहले इसको रब कर दिया जाए। तो फूल है चमन का मैं कली बहार की, तेरे लबों पे लिख दूं मैं दास्तान प्यार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, उसे भी आपको करना है क्या, फैक्टराइज। चलिए फैक्टराइज कीजिए। वो क्या है, वो ये है कि x माइनस टू वाई का whole cube plus two y minus z का होल क्यूब रुक जाइए, माइनस, क्वेश्चन गड़बड़ नहीं होना चाहिए। अगर क्वेश्चन आप गलत लिखेंगे तो आप लाख सॉल्व कर लीजिए, आंसर तो खैर गलत ही आएगा। टू माइनस, आपके क्वेश्चन के रिगार्डिंग आंसर सही आएगा, लेकिन इन एक्चुअल वो तो गलत ही रहेगा। Plus three z minus x का होल क्यूब, मुझे जेड देखना पड़ता है क्योंकि कई बार जेड ऐसे बनाते हैं, कई बार ऐसे बनाते हैं, ठीक है। तो इसे आपको क्या करना है, फैक्टराइज जल्दी कीजिए। अब तो आप लोग समझदार हो गए होंगे, अब आप जल्दी से इसको करके दिखाइए। ये भी a cube plus b cube plus c cube का फॉर्मेट दिख रहा है, लेकिन अगर हमको ये भी पता चल जाए कि क्या a plus b plus c की क्या, यहाँ से समझा देते हैं आप लोग को, अब क्लियर दिख रहा है कि आपको अगर ये पता चल जाए कि a plus b plus c की वैल्यू ज़ीरो है तो हम हमें जो है ये a cube plus b cube plus c cube का जो फॉर्मेट लिखा हुआ है वो आसानी से हम थ्री ए बी सी लिख सकते हैं यूजिंग कंडीशनल आइडेंटिटी। लेकिन कंडीशनल आइडेंटिटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि a plus b plus c की जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए, वो ज़ीरो होनी चाहिए। A plus b plus c की जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए, ज़ीरो होनी चाहिए। अगर हमारे पास ऐसा दिख गया तो और हमारे पास a cube plus b cube plus c cube का फॉर्मेट है तो हम सीधे सीधे कंडीशनल आइडेंटिटी लगा देंगे। वो क्या होता है, a cube plus b cube plus c cube is equals to three a b c. कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को नहीं होगी, ठीक है। हम ऐसा ही करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या कर रहे हैं हम लोग। ए हमारे पास ये, अब मैं बार बार नहीं लिखूंगा, ए ये है, बी ये है, सी ये है, ठीक। तो हमने इसको ऐड किया, x minus two y plus two y minus three z plus three z minus x, ठीक ठीक है। X से x हो गया कैंसिल, माइनस टू वाई से plus two y minus three z से plus three z equals to आ गया ज़ीरो, यानी कि a plus b plus c की वैल्यू ज़ीरो है और हम लोग लगा सकते हैं यहाँ पर क्या, कंडीशनल आइडेंटिटी। कंडीशनल आइडेंटिटी हम लोग लगा सकते हैं। कंडीशनल आइडेंटिटी लगाएंगे तो थ्री ए बी सी हम उसको लिख देंगे, इसको क्या लिख देंगे, three a b c. Three a b c का मीन्स क्या हुआ, मीन्स आपका ये हुआ, यहाँ पे लिख देते हैं कि थ्री ए की वैल्यू है एक्स माइनस टू वाई और two y minus three z b की वैल्यू और सी की वैल्यू है थ्री जेड माइनस एक्स, ठीक। यहाँ तक सब कुछ क्लियर दिख रहा है, किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम? बहुत ही आसान सी चीज़ लिखी गई है, कहीं से किसी भी कोई स्टूडेंट को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, है ना। देख लीजिए बात समझ में आ रही है।
फिर से समझा दें, ये a cube plus b cube plus c cube का फॉर्मेट लिखा हुआ है। देखते ही हम जान गए कि यहाँ पर कंडीशनल आइडेंटिटी लग सकती है अगर a plus b plus c की वैल्यू क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो हमने चेक किया कि a plus b plus c की वैल्यू क्या ज़ीरो है, तो यस ज़ीरो है, और वैल्यू अगर ज़ीरो है तो कंडीशनल आइडेंटिटी हम लोग लगा सकते हैं। वही हमने लगाया, इसको थ्री ए बी सी, इस पूरे एक्सप्रेशन को थ्री ए बी सी लिख सकते हैं, और थ्री ए बी सी जैसे ही लिखा अपने आप फैक्टराइज हो गया, क्योंकि थ्री ए बी सी क्या है, प्रोडक्ट में ही है, और हमें प्रोडक्ट ऑफ एक्सप्रेशन ही चाहिए होता है ड्यूरिंग factorisation. factorisation करते समय हमें क्या चाहिए होता है कि हमें प्रोडक्ट ऑफ एक्सप्रेशन मिल जाए। बात समझ में आ गई मेरे प्यारे दोस्तों? उम्मीद है सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप जो है व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर जो है मैं बार बार बता रहा हूँ, व्हाट्सएप नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। मैं यहाँ पर भी लिख दूँ क्या आप लोगों के लिए व्हाट्सएप नंबर? चलिए लिख लीजिए, यहाँ पर भी लिख लीजिए। जो चीज़ें नहीं समझ में आती हैं वो आप इस पर मैसेज कर सकते हैं, सर ये चीज़ नहीं समझ में आई, आपके क्लास से नहीं समझ में आई और हमें अपने से भी नहीं समझ में आई। तो मीन्स आपको यहाँ पर दिक्कत है, चाहे आप अपने से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम होगी आप हमारे नंबर पे मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। सब कुछ दिख रहा है, ओके ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और क्वेश्चन लेते हैं, question number third. Question number third वो है p cube q minus r का क्यूब, ठीक, प्लस क्यू का क्यूब आर माइनस पी का क्यूब प्लस आर क्यूब और पी माइनस क्यू का क्यूब, ठीक। यहाँ तक दिख रहा होगा आप लोगों को, उम्मीद है सब दिख रहा है, हम भी देख लें दिख रहा है कि नहीं। यस, यहाँ तक तो दिख रहा है, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसे, इसे आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है, ठीक है मेरे दोस्तों। इसे आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। देखिए आप अगर टाइप वाइज पढ़ लिए सारी चीज़ें, अब ये लास्ट टाइप है, आप मेहनत से शिद्दत से पढ़ लीजिए, सारे टाइप अगर आपको समझ में आ जाते हैं, factorisation कभी आपका कभी भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता है, ये मेरा वादा है। factorisation कभी भी आपका कुछ बाल भी बांका नहीं कर सकता है। अगर आपको सारे टाइप बुनियादी तौर पर बेसिकली आपको पता है सारी चीज़ें, तो आपका factorisation कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सबसे कठिन टॉपिक होता है, मैं आपको बता दूं, factorisation is the very very toughest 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 topic होता है factorisation. लेकिन जब आप उसको टाइप वाइज पढ़ते हैं, उसके बाद मैं आपको मिसलेनियस कराऊंगा, उसके बाद फिर पॉलिनोमियल का डिवीज़न होगा, रिमाइंडर थ्योरम, फैक्टर थ्योरम, उस सबसे और टाइप जितने भी हैं उन सबसे कोई भी आप factorisation का कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा, बड़े ही आसानी से चुटकी बजाते हुए आप सॉल्व करेंगे। बस चीज़ों को थोड़ा सा दिमाग में माइंड अप कीजिए, सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी, है ना। वायर वायर ये वायर जो है ना, चलो ठीक, इसे आप पहले खुद से ट्राई किया करें, उसके बाद हम ही आपको बताएंगे, ठीक। अच्छा, सबसे पहले ये जो दो दो तीन तीन क्यूब लगे हुए हैं सबको एक क्यूब में कर लेते हैं। इसको हम लोग सकते हैं पी क्यू माइनस आर इसका होल क्यूब, ठीक, plus Q R minus P इसका whole cube plus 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 R P minus Q का होल क्यूब, ठीक। बात समझ में आई। फिर से हमारे दिमाग की घंटी बजी और घंटी में क्या बजाई दिया, क्या सुनाई दिया उस घंटी में कि A cube plus B cube plus C cube का फॉर्मेट तो दिख रहा है, लेकिन अगर हमें A plus B plus C की वैल्यू ज़ीरो मिल जाए तो हम फिर कंडीशनल आइडेंटिटी लगा सकते हैं। तो हमने चेक करने चले गए कि क्या A plus B plus C की वैल्यू क्या आ रही है, ठीक। तो हमने चेक किया, A है P Q minus R plus B है Q R minus P और C है R P minus Q, ऐसा है। इनको ऐड करते हैं तो ऐड किया गया तो पहले यहाँ पर तो पी क्यू आया minus P R plus Q R minus Q P plus R P और minus R Q. P Q से आपका क्यू पी कट गया, पी क्यू क्यू पी एक ही चीज़, माइनस पी आर से प्लस का पी आर कट गया और क्यू आर प्लस से कैंसिल हो गया क्यू आर माइनस का, यानी ठीक है, इसकी वैल्यू आ गई ज़ीरो और हम लोग कंडीशनल आइडेंटिटी का यूज़ कर सकते हैं, बखूबी कर सकते हैं, ठीक है। तो कंडीशनल के लिए हमने लिखा थ्री P और P, यही तो है आपका, ये A है, ये A है, ये B है, ये C है, तीनों को मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं। P Q माइनस R, फिर तीनों को मल्टीप्लाई करना है Q R माइनस P, फिर क्या लिख सकते हैं R P माइनस Q। ठीक है, यहाँ तक नीचे स्पेस है क्या? नीचे स्पेस है, यस स्पेस है नीचे, और हम लोग लिख सकते हैं, बस एक ही लाइन लिखनी भी है अब यहाँ पर। अब थोड़ा सा हम लोग इसको क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा मैनेज कर लेते हैं इसको। क्या थ्री पी क्यू आर एक साथ लिख लेते हैं, अच्छा लगेगा, पी क्यू आर और P minus Q, Q minus R और आर माइनस पी एक साथ लिख ले रहे हैं, बस एक साथ, ऐसा भी सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, but this is the simplest way, लिखने में अच्छा लग रहा है तो आपके लिए ये क्या हो गया, बेहतरीन सा आंसर। अब आपको दिख रहा है सारी चीज़ें, अब आपको दिख रही हैं। कहीं भी किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बोलिएगा, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, और नोट्स प्रॉपर बनाए कीजिए, ठीक है, प्रॉपर नोट्स आपके बने होने चाहिए, तभी मज़ा आएगा पढ़ने में। नोट्स प्रॉपर नहीं होंगे तो मज़ा नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो नोट कर लीजिए आप लोग इसको, कहीं से कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को, सिर्फ आपको क्या करना है, इस फॉर्मेट का देखना है और a plus B plus C check करना है, क्या a plus B plus C zero है या नहीं। ज़ीरो है, धड़ से इसको लगा देना है, कुछ सोचना विचारना नहीं है, ठीक है, कुछ सोचना विचारना नहीं है। हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, जान मन मोहब्बत की कसम ही कसम, ना जुदा होंगे हम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम, जान मन मोहब्बत की हम कसम ही कसम, ना जुदा होंगे हम। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाए हम, अब यहाँ से कहाँ जाए हम। सिंप्लीफाई क्या करना है आपको, सिंप्लीफाई करना है। क्या सिंप्लीफाई करना है वो भी देख लीजिए।
वो है आपका A square minus B square का whole cube plus B square minus C square का होल क्यूब, ठीक, plus C square minus A square का भी whole cube upon upon A minus B का whole cube plus B minus C का whole cube plus C minus A का होल क्यूब, ठीक। ये चीज़ लिखी हुई, इसको सिंप्लीफाई करना है आप लोगों को। अच्छा, A cube plus B cube plus C cube का फॉर्मेट ऊपर भी, A cube plus B cube plus C cube का फॉर्मेट नीचे भी है। बस आपको क्या पता लगाना है कि क्या A plus B plus C भी जीरो है। अगर ऐसा है तो सीधे सीधे हम लोग कंडीशनल लगा देंगे। ए ये है, बी ये है, सी है यहाँ पर, ये ए ये बी ये सी ये है नीचे के लिए। ए बी सी को ऐड करेंगे तो ए स्क्वायर ये है, माइनस में square cancel, B square minus में प्लस में B square, C square minus में सी स्क्वायर प्लस में, यानी कि a plus B plus C की वैल्यू ऊपर में क्या हो रही है, ज़ीरो हो रही है। इट मीन्स इसका क्या मतलब है, नहीं आपको समझ में आ रहा है तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, चूंकि चूंकि मैं लिख दे रहा हूँ, चूंकि ऊपर क्या है, A square minus B square plus B square, अब तो आप समझ गए होंगे, minus C square plus C square minus A square. हमने इन तीनों को ऐड किया तो इससे क्या हो गया, सब कैंसिल हो गए, ठीक। तो a plus B plus C की वैल्यू, यानी कि आप समझ रहे हैं ना, आप a plus B plus C क्या था, ये वाला, ठीक। तो a plus B plus C हमारा जनरलाइज्ड फॉर्म है, a plus B plus C, ये इसका a plus B plus C नहीं है, ये ज़ीरो है, ऊपर भी है नीचे भी देख लीजिए, नीचे a माइनस बी है, a minus B plus B minus C है, b minus C, C minus A है, c माइनस ए से a, b से b, c से c, यहाँ पर भी आंसर ज़ीरो है, ठीक। ये फॉर्मेट दिख गया आपको, किया फॉर्मेट है ये आपका, इस तरह का फॉर्मेट दिख गया। आप सीधे कंडीशनल ऊपर लगा दीजिए, कंडीशनल ऊपर लगाएंगे तो three A B C, A क्या है, ए है आपका A square minus B square, B क्या है आपका B square minus C square, यानी B square minus C square, ठीक। और C square minus C A square क्या है, C square minus A square, ये आपका सी है, ठीक। अपॉन नीचे भी वही बात है, A cube plus B cube plus C cube, इसको हम लोग लिख सकते हैं three A B C, three A है ए माइनस बी, बी है बी माइनस सी और फिर सी माइनस ए है तो सी, ऐसा हम लोगों ने लिख लिया। फिर आ जाइए नीचे, ये आपको दिख रहा होगा A square minus B square को क्या लिख सकते हैं, A plus B A minus B, ठीक। B square minus C square identity है ये, बी प्लस सी सब दिख रहा है ना, बी माइनस सी लिख सकते हैं, ठीक। A square minus B square की आइडेंटिटी दिख रही है ना, सी प्लस ए और सी माइनस ए, ठीक, upon three A minus B, B minus C, C minus A, A minus B से A minus B, B minus C से B minus C, C minus A से सी माइनस ए, थ्री से थ्री, ठीक। तो बच क्या गया, A plus B, B plus C और सी प्लस ए। यह आ गया क्या आपका आंसर सिंप्लीफाइड हो चुका है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को यहाँ तक नोट करिए और बताइए कहीं पर कोई प्रॉब्लम है, नोट करिए जल्दी, नोट कीजिए फटाफट, तुरंत नोट कीजिए, नोट करिए। प्यास लग गई थी, ठीक है, नोट कर लिए हैं। कोई दिक्कत कहीं से कोई प्रॉब्लम बताइएगा। प्यासे को पानी पीना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज सब गड़बड़ हो जाएगा। समझ में आ गया सब ना? चलिए आगे बढ़ें। जादू तेरी नज़र, खुशबू तेरा बदन, तू हाँ कर या ना कर, तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी किरण, तू है मेरी किरण, तू है मेरी किरण, तू हाँ कर या ना कर, तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी किरण, तू है मेरी किरण। Yes, next question, N E X T, next question, question number fifth. Yes, fifth पे आते हैं। चलिए, कहा गया है कि if fifth, if P is equals to two minus A, ध्यान से देखिए, और कहा गया है प्रूफ कीजिए, इतना ही दिया गया है। कहा गया है प्रूफ कीजिए कि A cube plus six A P plus P cube minus eight की जो वैल्यू है वो है ज़ीरो। ठीक, ये कहा गया है। If p is equals to two minus a then proof करना है a cube plus six a p plus p cube minus eight is equals to zero. बताइए कौन करेगा? कौन मेरा प्यारा सा स्टूडेंट, कौन मेरा प्यारा सा दोस्त, कौन मेरी प्यारी सी बहनी, कौन करके दिखाएगा इसको? बताइए कौन करेगा? पहले खुद से ही ट्राई करें, उसके बाद ही आप सॉल्यूशन देखें, ठीक है। अच्छा, a cube plus six A P plus P cube minus eight ऐसा दिख रहा है आप लोगों को। अच्छा, इसी चीज़ को हम लोग क्या ऐसे नहीं लिख सकते? इसको इसको लिख लें, ए क्यूब लिख लिया, पी क्यूब को पी क्यूब लिख लिया, माइनस एट को प्लस माइनस टू का होल क्यूब नहीं लिख सकते क्या? यानी a cube plus b cube plus c cube दिख रहा है, माइनस टू का होल क्यूब माइनस एट आ जाएगा, ठीक। अब माइनस तो होता है थ्री, ए की वैल्यू है ए, बी की वैल्यू है पी और सी की वैल्यू कितनी है माइनस टू। अब आपको दिख रहा होगा कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, यानी आप इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तीन दूना छः minus minus plus plus six a p आ जाएगा, ठीक। और फिर minus eight is equals to zero, ऐसा प्रूव करना है ना, जीरो प्रूव करना है तो जीरो मत लिखिए, जीरो हमें प्रूव करना है, ठीक है। जीरो हमें क्या करना है कि प्रूव करना है। चलिए ठीक है, माइनस एट, ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। अच्छा आप समझिएगा, ये a cube plus b cube plus c cube minus three a b c लिखा हुआ है, ठीक। तो हम लोग इसको क्या ऐसे वाले फॉर्मेट पे नहीं कन्वर्ट कर सकते, हमने पिछले लेक्चर बताया था, ठीक। तो हमने इसको क्या किया, a plus b plus c वाले में कन्वर्ट किया, a plus p minus two, ठीक। और फिर a square plus p square और दो का स्क्वायर मतलब चार और प्लस फोर हो जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक। माइनस ए बी मतलब A P minus B C मतलब माइनस टू, और फिर माइनस यहाँ भी लगा तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस टू पी, ठीक। फिर minus A C, minus A C, A और टू, टू ए हो गया माइनस, और यहाँ भी माइनस लगता तो प्लस, प्लस टू ए क्या हो गया, प्लस टू ए, ठीक। अब बताइएगा, अच्छा अब आप क्या दिख नहीं रहा यहाँ से, ये लिखा हुआ है, चूंकि क्या लिखा क्या हुआ है, p is equals to two minus a लिखा हुआ है, यानी कि अगर हम सबको इधर ले आएँ तो ए ए प्लस हो जाएगा, a plus p minus two की वैल्यू कितनी हो गई, ज़ीरो। मतलब इसकी वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो। इसकी वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो। और जब हमने इसकी वैल्यू ज़ीरो करी, इसकी वैल्यू जब हमने ज़ीरो करी तो पूरे की वैल्यू क्या हो गई आपकी, एक यहाँ गड़बड़ हुआ क्या कुछ, ये माइनस एट नहीं होगा यहाँ पर, दिख रहा है ना, माइनस एट तो यहाँ पे आ गया है, माइनस एट नहीं होगा वहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, आप लोग ध्यान नहीं देते हैं। ये माइनस एट यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि ये माइनस एट तो यहाँ पे आ चुका है ना मेरे प्यारे दोस्त, बात समझ में आई। यानी इसकी वैल्यू अगर ज़ीरो है, ठीक, तो हम लोग यहाँ पे लिख दे रहे हैं ज़ीरो इंटू समथिंग क्या होगा, कुछ भी हो zero into something, something means ये ये जो है ना ज़ीरो से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आपका क्या आ जाएगा आंसर, ज़ीरो। बात समझ में आई। फिर से एक बार देख लीजिए, हमने प्रूफ करना था a cube plus six a p plus p cube minus eight को ज़ीरो के इक्वल प्रूफ करना था, तो हमने ए को ए क्यूब लिखा, पी को पी क्यूब को पी का क्यूब लिखा और माइनस एट को माइनस टू का होल क्यूब लिखा। बात समझ में आ रही ना। और फिर हमने माइनस लगाया, थ्री ए बी और सी लिखा, ठीक, ऐसे लिख दिया हम लोगों ने। फिर हमने देखा कि ये तो फॉर्मेट ऊपर वाला बन रहा है, हमने इसको ऊपर वाले के फॉर्मेट में लिखा। A plus p minus two हम लोगों ने यहाँ से निकाला कि ज़ीरो के बराबर आएगा। P equal to two minus a है, ए को इधर लाए तो प्लस ए हो गया, ए प्लस पी, टू को इधर लाए minus two is equal to zero. Zero से किसी नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं आंसर आता है ज़ीरो। ठीक, बात समझ में आ गई मेरे प्यारे दोस्तों कि एट यहाँ से हट जाएगा, बात समझ में आई, क्योंकि एट जो माइनस एट है उसको हमने माइनस टू का क्यूब यहाँ पर लिखा हुआ है। बात समझ में आ गई कि नहीं, उम्मीद है सब कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। चलिए यहीं पर कर लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए फिफ्थ है, फिफ्थ के बाद आप सिक्स्थ करिए। Find, find value of, find the value of, किसकी वैल्यू निकालनी है, दिख रहा है, x माइनस ए का whole cube plus x minus b का whole cube plus x minus c का whole cube minus three x minus a x minus b और फिर x माइनस सी, इनकी वैल्यू हमको निकालनी है। ठीक, इसकी वैल्यू हमको निकालनी है। दिया भी कुछ हुआ है, if If a plus b plus c की वैल्यू है थ्री एक्स के इक्वल, कौन निकाल के बताएगा, कौन बताएगा हमें, कौन बताएगा कि इसकी वैल्यू हमें निकालनी है अगर यदि a plus b plus c की वैल्यू है थ्री एक्स के इक्वल, थ्री एक्स के इक्वल है, तो आप इसकी वैल्यू निकाल के बताइए। ये क्या लिखा हुआ है आपको सब कुछ दिख रहा होगा। ये लिखा हुआ है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. बहुत ही सुलझे अंदाज में लिखा हुआ है, बहुत ही जो है प्यारे अंदाज में लिखा हुआ है। कुछ करने की इसमें ज़रूरत ही नहीं, कुछ आपको अपनी तरफ से कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं, सब कुछ लिखा हुआ दिख रहा है। A cube plus b cube plus c cube minus three a b c दिख रहा है आप लोगों को, बताइए। सभी स्टूडेंट को दिख रहा है। कोई प्रॉब्लम है कहीं पर भी तो आप बताइए हमें, प्लीज़ बताइए, प्लीज़। कोई प्रॉब्लम नहीं है तो भी बताइए कि सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक। तो देखिएगा, यानी ये a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, यहाँ पर जो है इसका फॉर्मेट बन गया आपके पास और फार्मूला बन गया, आइडेंटिटी बन गई। हम इसको ये इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, ठीक। इसको हम लोग लिख सकते हैं a plus b plus c वाले फॉर्मेट में लिख सकते हैं ना, यानी a plus b plus c वाले फॉर्मेट में, फिर ये वाले फॉर्मेट में, ठीक। चलिए देखिए, a plus b plus c यानी x माइनस ए, ए हो गया a प्लस बी मतलब x minus b plus x minus c, ठीक, ये हो गया। अब इस ब्रैकेट में लिखते हैं a square means x minus a का होल स्क्वायर, ठीक, b square means x minus b का होल स्क्वायर, और आ जाते हैं नीचे प्लस एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर, ठीक, minus a b means x minus a x minus b, x minus a x minus b, ठीक, माइनस बी सी मीन्स, फिर ब्रैकेट यहाँ पे लगाते हैं, माइनस बी सी मीन्स क्या हुआ, b means x minus b और c means x minus c, ठीक, माइनस बी सी हो गया, minus a c, minus a c या सी ये कुछ भी बोल दीजिए, तो यानी हो गया एक्स माइनस सी और एक्स माइनस ए, ठीक। यहाँ तक बात क्लियर है। A plus b plus c, फिर a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. यहाँ पे आप करली ब्रैकेट का यूज़ कर लीजिए, करली ब्रैकेट का, जिससे आपको लगेगा कि चीज़ें अंदर लिखी हुई हैं, ठीक है, ठीक, कोई गड़बड़, हमने यही फार्मूला यहाँ पे उतार दिया, यही आइडेंटिटी हमने यहाँ पर उतार दिया है, ठीक है। ये ब्रैकेट है और ये करली ब्रैकेट है।
अच्छा, अब हम लोग इसको ऐड करेंगे तो क्या आएगा, एक्स एक्स एक्स, क्या आ गया three x minus a minus b minus c में से कॉमन कर लिया माइनस, तो a plus b plus c आ गया अंदर, ठीक। Minus a minus b minus c में से क्या कर लिया कॉमन, माइनस को कॉमन कर लिया, तो जब माइनस कॉमन कर लिया तो अंदर आया a plus b plus c, ये ब्रैकेट में आया, ठीक, ऐसे। और फिर इस ब्रैकेट में, ये जो ब्रैकेट है ना, ये ब्रैकेट के अंदर दूसरे ब्रैकेट में है, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है, इन्हीं को हम लोगों ने यहाँ पे कर दिया कॉपी, ठीक है, वो चीज़ लिखी हुई है। अब हमने यहाँ पर क्या दिया गया था, हमको दिया गया था a plus b plus c की वैल्यू क्या है, थ्री एक्स के इक्वल है। किसके इक्वल है, थ्री एक्स के इक्वल है। तो three x minus a plus b plus c की वैल्यू क्या है, थ्री एक्स। इससे ये हो गया कैंसिल, और इस ब्रैकेट के अंदर क्या दिया था आपको दिख रहा है, इस ब्रैकेट के अंदर क्या था, ठीक। तो हमारे पास आ गया zero into something, zero into something होता है ज़ीरो, ठीक। ज़ीरो बाहर था, उससे अंदर मल्टीप्लाई किया गया, तो ज़ीरो का किसी नंबर में मल्टीप्लिकेशन आंसर क्या आता है, हमेशा ज़ीरो, ठीक है। लेट मी चेक, दिख रहा है। चलिए सारी बातें आपको समझ में आ रही हैं, उम्मीद है सब क्लियर है, सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, कहीं से कोई प्रॉब्लम, ठीक। फिर से एक बार बता दें, फिर से बता दें, हमने क्या लिखा, a plus b plus c लिखा, फिर a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, बस यही लिख दिया। क्यों, तो क्यों ऐसा लिखा, क्योंकि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c वहाँ पे इसका जो है आइडेंटिटी है, तो वहाँ पे हमको ऐसा दिख गया कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c यहाँ पर है, वहाँ पर भी है, तो हम लोग उसको ऐसे लिख सकते हैं, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, हमने लिख दिया। और फिर हमने जब इसको ऐड किया तो ये आया, add a plus b plus c की वैल्यू थ्री एक्स दिया गया था, थ्री एक्स से थ्री एक्स कैंसिल हो गया, आंसर आ गया जीरो, जीरो इंटू समथिंग क्या होगा जीरो, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई। किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें क्लियर हैं, वो सब समझ में आ गया ना, इधर सब दोनों चीज़ें क्लियर हैं। तेरे जाने का गम, तेरे आने का गम क्या करें, बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम्हें आना, तुम्हें आना, तुम्हें आना, चले आना, चले आना।
चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, जब से मेरे दिल पे हुआ है सनम पहरा तेरा, चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, जब से मेरे दिल पे हुआ है सनम पहरा तेरा, चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा। चलिए कुछ उससे ही मिलता जुलता क्वेश्चन नंबर सिक्स से ही मिलता जुलता एक क्वेश्चन करेंगे, लेकिन उससे पहले चलिए कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि कैमरे पे थोड़ा सा लाइट आ रही है हल्की सी, तो उस लाइट को क्या किया जाए, हालांकि डिस्टरबेंस नहीं होना चाहिए। कैमरे पे लाइट आ रही है, उसको हो जाएगा सही, वो है सही कर दो भाई, नहीं हो पाएगा अभी। वन सेकेंड, वन सेकेंड, चलिए ठीक है, सही हो गया। ठीक, तो क्वेश्चन करते हैं एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। तब क्लियर है ना, सही हो गया, अब कोई दिक्कत नहीं है। फाइंड द वैल्यू ऑफ, किसकी वैल्यू निकालनी है, x cube minus eight y cube minus minus thirty six thirty six x y minus two sixteen if x is equals to two y plus six. ठीक, इनकी वैल्यू निकालनी है x cube minus eight y cube minus thirty six x y minus two sixteen if x की वैल्यू है टू वाई प्लस सिक्स। ठीक है, बात समझ में आई। इनकी वैल्यू हमें निकालनी है यदि ये दिया गया है। ठीक है, चलिए पहले ये लिखा क्या हुआ इसको थोड़ा सा जज कर दे। दो सौ सोलह देख के दिमाग में घंटी बजती है कि ये सिक्स का क्यूब है भाई साहब, ठीक, और माइनस दो सौ सोलह यानी माइनस सिक्स का क्यूब है, कोई बात नहीं। इसको हम लोगों ने ऐसे लिखा, एक्स का होल क्यूब, ठीक, ए क्यूब हो गया, plus b cube, eight y cube को क्या लिख सकते हैं, टू वाई का क्यूब, लेकिन माइनस लगा है तो अंदर माइनस भी आ जाएगा, माइनस टू वाई का whole cube, minus into minus into minus फिर से माइनस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और प्लस इंटू माइनस फिर से माइनस, ठीक है, इसलिए माइनस टू वाई क्यूब कि minus two y into minus two y into minus two y लिखेंगे तो माइनस एट वाई क्यूब आ जाएगा, माइनस दो सौ सोलह प्लस माइनस सिक्स का होल क्यूब, यहाँ तक बात समझ में आई। अब माइनस होता है नहीं, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c होता है, तो माइनस थ्री ए की वैल्यू है एक्स, बी की वैल्यू है क्या माइनस टू वाई और सी की वैल्यू है माइनस सिक्स। यहाँ से देखिए कि इसको मल्टीप्लाई करने पे ये मैच हो रहा है कि नहीं, और आप देखेंगे कि तीन दूना छः और छः छः छत्तीस, ठीक, और minus minus plus minus minus यानी माइनस थर्टी सिक्स, ये माइनस थर्टी सिक्स क्या है एक्स वाई, एक्स वाई, ठीक, क्लियर यहाँ तक बात। यानी ये a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का फॉर्मेट है और इसको हम लोग फिर से ऊपर वाले के फॉर्मेट में फैक्टराइज कर सकते हैं, ठीक, फैक्टराइज कर सकते हैं, यानी हम लोग इसको लिख सकते हैं x minus two y minus six लिख सकते हैं, a plus b plus c, ठीक, a plus b plus c plus plus b means plus और माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस, ठीक, बात समझ में आई। A plus b plus c, a square, ये लिख दीजिए थोड़ा सा, a square means x square, b square चूंकि माइनस है उससे कोई मतलब नहीं होता स्क्वायर में, तो टू वाई का स्क्वायर मतलब four y square plus c square means six का square thirty six minus a b, a है एक्स बी है टू वाई, तो माइनस टू वाई है, ठीक है, और माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस, ठीक, two x y minus two y minus two y two x y हो गया, minus a b minus b c, b a है c a, minus minus plus minus minus plus, एक माइनस बाहर है वो तो बाहर ही रहेगा तो फिर माइनस, ठीक है, क्योंकि बी सी बी सी दोनों माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस, ठीक, बाहर वाला माइनस माइनस ही रहेगा, और ये कितना हो जाएगा छः दूनी आठ, छः दूनी बारह, सॉरी छः दूनी बारह वाई, बात समझ में आ गई? ठीक, minus c a, minus c a, c है माइनस छः और ये एक्स है, तो कितना हो जाएगा, ये हो गया minus six x, A C की वैल्यू हो गई माइनस सिक्स एक्स और बाहर है माइनस, क्या हो जाएगा minus minus plus, plus six x. बात समझ में आई? बात समझ में आई? बताइएगा, कोई दिक्कत है बताइए। A plus B plus C लिख दिया, A square plus B square plus C square minus A B, minus A B, minus A B, this into this minus, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, plus two x y minus B C, B C और फिर माइनस बाहर, ठीक, और minus C A, C A, A A और minus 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 plus six x, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को? अब देखिए ये जो x minus two x is equals to two y plus six लिखा हुआ है, वो क्यों लिखा हुआ है, उसका रीजन समझिए। हम थोड़ा सा उसको इधर ले आते हैं, x माइनस टू वाई कर लेते हैं, ठीक, सिक्स को भी इधर ले आते हैं माइनस सिक्स, यानी इनकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो है, इनकी वैल्यू ज़ीरो है, और ये है क्या, ये यही तो है ये, ठीक है, यानी ये क्या है ज़ीरो। तो हम लोग इस डिब्बे में रख दिए ज़ीरो, क्योंकि ये बन गया ज़ीरो, और ये जो है इसमें कुछ भी रहेगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ज़ीरो को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर ऑटोमेटिकली क्या आता है, ज़ीरो, ऑफ कोर्स एब्सोल्युटली ज़ीरो ही आता है, ठीक। तो find the value of this था, दिस था, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, इसकी वैल्यू क्या आ गई, x cube minus eight y cube minus thirty six x y minus two sixteen की वैल्यू आ गई ज़ीरो, ठीक। ये आपका हो गया आंसर। अब बताइए कहीं से किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है, कहीं पर कोई स्टेप नहीं समझ में आया हो, सब कुछ क्लियर दिख रहा है? यस, सब कुछ एकदम क्लियर है, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं है। उम्मीद है आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। कहीं पर कोई भी कन्फ्यूज़न अगर रह गया हो तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जो है मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। और फिजिक्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो भी आप बताइए, ठीक है। और ये धीरे धीरे आप लोग सारे टाइप सारे जो है लेक्चर्स पढ़ते रहिए और धीरे धीरे आपको सब कुछ समझ में आता रहेगा। नहीं समझ में आ रहा फिर से देखिए, नहीं समझ में आ रहा फिर देखिए, बार बार देखेंगे, दो तीन बार देखेंगे, आप एकदम मजबूत हो जाएंगे आप factorisation में, ठीक है। और सारे लेक्चर्स देखिए आप, ठीक, सारे लेक्चर्स देखिए, क्योंकि आपको सारे टॉपिक्स आने चाहिए। अगर आप क्लास टेंथ में जाना चाहते हैं, उसमें अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, तो क्लास नाइन्थ में आपको मजबूती लानी होगी। क्लास नाइन्थ आपका मजबूत और स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद आप सब मेहनत से पढ़ाई करेंगे और जो हम क्वेश्चंस देते हैं पहले उसे खुद से सॉल्व करेंगे, तभी आप सोल्यूशन देखेंगे, ठीक है। Thank you so much.